जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूं आप लोग अच्छे होंगे। आज है 12 अगस्त। चलिए आज का देखते हैं करंट अफेयर्स। तो जो लोग चैनल पर नए हों वो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए एवं शेयर भी कर दीजिए। और जो लोग सब्सक्राइब किए हैं वो लोग भी प्लीज़ एक बार वीडियो को जरूर शेयर कर दें। करंट अफेयर के साथ साथ स्टडी जीके भी दिया गया है, इसलिए वीडियो आप लोग पूरा देखा करिए। पूरा वीडियो आप लोग देखेंगे तो आप लोगों को ज़्यादा बेनिफिट होगा। चलिए चलते हैं पहले प्रश्न की तरफ। पहला प्रश्न है, भारत का पहला इंटरनेट गवर्नेंस फोरम कब आयोजित किया जाएगा? 23 अक्टूबर 2021, 20 अक्टूबर 2021, 20 अक्टूबर 2022 या इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा 20 अक्टूबर 2021। इसकी थीम, इसकी थीम है इंक्लूसिव इंटरनेट डिजिटल इंडिया। बात करें डिजिटल भारत योजना कब आरंभ हुई? आरंभ हुई 1 जुलाई 2015। इसमें कितने स्तंभ थे? तो इसमें 9 स्तंभ थे। जन धन योजना की शुरुआत कब हुई? हुई 28 अगस्त 2014 को। और हाल ही में किस कंपनी ने इंटरनेट एक्सप्लोरर को बंद कर दिया है? वह है माइक्रोसॉफ्ट कंपनी ने। और किस कंपनी ने फार्मिना नामक केबल दुनिया की सबसे लंबी केबल होगी यह बनाई है? तो किस कंपनी ने बनाई है? गूगल ने। और बात करें प्रोजेक्ट लून का संबंध तो किस कंपनी से है? गूगल कंपनी से। इसके तहत बैलून द्वारा इंटरनेट उपलब्ध कराना था और अब यह बंद कर दिया गया है। अमेजान के नए सीईओ कौन है? वो है एंडी जेसी। इसके पहले कौन थे? तो इसके पहले थे जेफ बेजोस। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, हाल ही में किस राज्य ने ई नगर मोबाइल एप्लीकेशन और पोर्टल लॉन्च किया है? गुजरात, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, दिल्ली। इसका सही आंसर, इसका सही आंसर होगा गुजरात। गुजरात ने ई नगर पोर्टल एप्लीकेशन और पोर्टल लॉन्च किया है। सत्याग्रह अगेंस्ट पोल्यूशन अभियान किसने आरंभ किया? विरल देसाई ने। कहाँ? गुजरात में। बात करें यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज में शामिल होने वाली नवीनतम साइट कौन सी है? वह है धौलीवीरा। हड़प्पा से संबंधित कौन से नंबर पे? 40वें नंबर पे है। और एकमात्र स्थल जहां तीन प्रकार के दुर्ग मिलते हैं वह कौन सा स्थल है? वह है धौलावीरा। इसे स्थानीय भाषा में कोटदा डिब्बा भी कहते हैं। और भारत की पहली वर्ल्ड हेरिटेज किस झील, किस झील के किनारे स्थित है? यह स्थित है काकरिया झील के किनारे। कहाँ पड़ता है? अहमदाबाद में। और भारत का पहला इलेक्ट्रिक व्हीकल सिटी कौन सी है? वह है केवड़िया। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने हॉकी खिलाड़ी वंदना कटारिया को राज्य के बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान का ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है? बिहार, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश या उत्तराखंड? तो इसका सही आंसर, इसका सही आंसर होगा उत्तराखंड।
उत्तराखंड का सर्वोच्च सम्मान तीलू रौतेली पुरस्कार वंदना कटारिया को मिला। और बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना की शुरुआत कब हुई? यह हुई 22 जनवरी 2015 को पानीपत हरियाणा से। अब भारत का पहला लाइकन पार्क कहाँ स्थित है? उत्तराखंड में। और पहला क्रिप्टोजेनिक उद्यान कहाँ है? वो भी उत्तराखंड में ही है। बात करें हिम तेंदुआ संरक्षण केंद्र, वो भी उत्तराखंड में ही बनाया गया है नीदरलैंड की सहायता से। और भारत का पहला नेशनल पार्क वह है जिम कार्बेट नेशनल पार्क। इसे हैली नेशनल पार्क से भी, पार्क के नाम से भी जानते हैं। यह भी उत्तराखंड में ही है। और उत्तराखंड की ग्रीष्मकालीन राजधानी कौन सी है? वह है गैरसैंण। बात करें दस्तलिक युद्ध अभ्यास का आयोजन रानीखेत उत्तराखंड में हुआ, किसके बीच? भारत और उज्बेकिस्तान के बीच। बात करें काला पानी स्थान कहाँ स्थित है? यह स्थित है उत्तराखंड के पिथौरागढ़ जिले में। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, हाल ही में किस संगठन ने युद्ध में पहली महिला अधिकारी को शामिल किया गया है? बीएसएफ, सीआरपीएफ, आईटीबीपी या सीआईएसएफ? तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा आईटीबीपी। इसमें दो महिला युद्ध अधिकारियों को शामिल किया गया है, जिनका नाम क्या क्या है? एक का नाम है प्रकृति और दूसरे का नाम दीक्षा है। और आईटीबीपी के प्रमुख कौन है? तो वह है एस एस देसवाल। और राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है? वह मनाया जाता है तेरह जनवरी को सरोजिनी नायडू के जन्म दिवस पर। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, प्रतिवर्ष भाला फेंक दिवस कब मनाया जाता है? सॉरी, प्रतिवर्ष भाला फेंक दिवस कब मनाया जाएगा? आठ अगस्त, सात अगस्त, छः अगस्त या तेरह जुलाई, सॉरी तेईस जुलाई। तो इसका सही आंसर, इसका सही आंसर होगा सात अगस्त। सात अगस्त को प्रतिवर्ष भाला फेंक दिवस के रूप में मनाया जाएगा। नीरज चोपड़ा जी के टोक्यो में गोल्ड मेडल जीतने के उपलक्ष्य में प्रतिवर्ष सात अगस्त को भाला फेंक दिवस मनाए जाने की शुरुआत हुई है। और ओलंपिक में व्यक्तिगत रूप से भारत का दो गोल्ड मेडल है। पहला अभिनव बिंद्रा के नाम है, जो सन 2008 में बीजिंग ओलंपिक में लाए थे, किसमें? शूटिंग में। और दूसरा टोक्यो ओलंपिक 2020 में नीरज चोपड़ा जी के नाम है, किसमें? भाला फेंक में। बात करें 6 अगस्त को हिरोशिमा दिवस और 9 अगस्त को नागासाकी दिवस मनाया जाता है और 9 अगस्त को ही विश्व आदिवासी दिवस भी मनाया जाता है। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय सेना खेलों 2021 का आयोजन कहाँ किया गया है? रूस, अमेरिका, भारत, फ्रांस। तो इसका सही आंसर, इसका सही आंसर होगा रूस। रूस ने अंतर्राष्ट्रीय सेना खेलों 2021 का आयोजन किया है।
इस युद्ध को ओलंपिक भी कहते हैं। इसमें कुल बयालीस देश भाग लेंगे और अंतर्राष्ट्रीय सेना खेलों का को होस्ट 2019 में जैसलमेर राजस्थान ने किया था। और 2018 का कॉमनवेल्थ खेल का आयोजन कहाँ हुआ था? वो हुआ था गोल्ड कोस्ट ऑस्ट्रेलिया में। बात करें एशियन गेम्स 2018 का आयोजन कहाँ हुआ था? वह हुआ था जकार्ता में। और बत्तीसवें यानी 2020 ओलंपिक खेल का आयोजन कहाँ हुआ? वह हुआ टोक्यो, जापान। और फीफा विश्व कप 2022 में कहाँ होगा? वो होगा कतर दोहा में। और शीतकालीन ओलंपिक गेम्स 2022 में कहाँ होगा? वो होगा बीजिंग, चीन में। और सेंट पीटर्सबर्ग घोषणा पत्र का संबंध किसके संरक्षण से है? वह है बाघों के संरक्षण से। वर्तमान में भारत में कुल दो हज़ार नौ सौ सड़सठ बाघ हैं। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, चर्चा में रहा मजार ए शरीफ किस देश में स्थित है? अफगानिस्तान, पाकिस्तान, कजाकिस्तान, उज्बेकिस्तान। तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा अफगानिस्तान। अफगानिस्तान में भारत के पांच दूतावास है। और अफगानिस्तान के संसद का नाम क्या है? सोरा। राजधानी क्या है? काबुल। और भारत के द्वारा अफगानिस्तान में कौन सा बांध बनाया गया है? वह बनाया गया है सलमा और सहतूत। और सार्क का नवीनतम देश कौन सा है? वह है अफगानिस्तान, आठवें नंबर पे। और अमेरिका की सेना ने लगभग 20 वर्ष पूर्व अफगानिस्तान में किस हवाई क्षेत्र को छोड़ दिया है? वह है बहराम। और ईरान के संसद का क्या नाम है? मजलिस। और नेपाल के संसद का क्या नाम है? राष्ट्रीय पंचायत। बात करें बांग्लादेश के संसद का नाम क्या है? जातीय पंचायत। और इजराइल के संसद का क्या नाम है? निसेट। और स्वीडन के संसद का क्या नाम है? रिक्सडाग। बात करें स्पेन के संसद का नाम क्या है? कार्टेज। और नॉर्वे के संसद का क्या नाम है? स्टार्टिंग। पोलैंड के संसद का क्या नाम है? National assembly. और मिस्र के संसद का क्या नाम है? People's assembly. चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, 9 अगस्त 2021 को शहरी क्षेत्र में सामुदायिक वन संसाधन मान्यता पत्र देने वाला देश में पहला जिला कौन सा बन गया है? प्रयागराज उत्तर प्रदेश, भोपाल मध्य प्रदेश, धमतरी छत्तीसगढ़ या इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा धमतरी छत्तीसगढ़। चलिए, और हाल ही में किसने climate change 2021 the physical science basis शीर्षक से एक रिपोर्ट जारी की है? विश्व मौसम विज्ञान संगठन, संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम, जलवायु परिवर्तन पर अंतर सरकारी पैनल या इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा जलवायु परिवर्तन पर अंतर सरकारी पैनल। चलिए, आईपीसीसी यानी intergovernmental panel on climate change, जलवायु परिवर्तन पर अंतर सरकारी पैनल, अंतर सरकारी वैज्ञानिक निकाय है। यह संयुक्त राष्ट्र का आधिकारिक पैनल है जो जलवायु में बदलाव और ग्रीन हाउस गैसों का ध्यान रखता है। बात करें आईपीसीसी की स्थापना कब हुई तो 1980 में। और प्रेस फ्रीडम रिपोर्ट कौन जारी करता है? वो जारी करता है रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स। और ईज ऑफ डूइंग रिपोर्ट कौन जारी करता है? वह करता है विश्व bank. बात करें ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट कौन जारी करता है? वो जारी करता है संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम। और वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक रिपोर्ट कौन जारी करता है? वो जारी करता है आईएमएफ, मतलब इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड। अब बात करें तौकाते चक्रवात का नामकरण म्यांमार ने दिया और यह चक्रवात अरब सागर में आया था। और यास चक्रवात का नाम ओमान ने दिया, यह चक्रवात बंगाल की खाड़ी में आया था। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, हाल ही में उत्तर प्रदेश सरकार ने काकोरी ट्रेन का नाम बदलकर क्या कर दिया है? काकोरी ट्रेन एक्शन कार्यवाही, राम प्रसाद बिस्मिल ट्रेन, अशफाक उल्ला खान ट्रेन या इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर, इसका सही आंसर होगा काकोरी ट्रेन एक्शन कार्यवाही। चलिए, व्हीलर द्वीप का नया नाम क्या कर दिया गया है? एपीजे अब्दुल कलाम द्वीप। यह कहाँ पड़ता है? ओडिशा में। और रास द्वीप का नया नाम क्या कर दिया गया है? सुभाष चंद्र बोस द्वीप। बात करें कांडला पोर्ट का नया नाम क्या है? वह कर दिया गया है दीनदयाल उपाध्याय पोर्ट। बात करें फिरोज शाह कोटला स्टेडियम का नाम बदलकर अरुण जेटली के नाम पर कर दिया गया है। और प्रवासी भारतीय केंद्र का नया नाम क्या कर दिया गया है? सुषमा स्वराज भवन। बात करें मोटेरा स्टेडियम का नया नाम क्या है? नरेंद्र मोदी स्टेडियम। इसका पुराना नाम क्या था? इसके पहले मतलब इसका नाम क्या था? वो नाम था सरदार वल्लभ भाई पटेल स्टेडियम। तो चलिए, ये था आज का करंट अफेयर्स। तो अगर वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक, शेयर तो सब्सक्राइब जरूर करिए। पूरा वीडियो देखने देखने के लिए आप लोगों को धन्यवाद। तो चलिए कल मिलते हैं नए वीडियो में नई ऊर्जा के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।